आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NHPC और SJVN की तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल दे महाजन ट्रेडर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना साथ ही आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हो जसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है तो प्लीज जाकर एक बार चेक आउट जरू करना तो वीडियो को करते हैं continue NHPC Limited की अगर हम बात करें तो स्टॉक में मौनिंग में काफी बड़ा डंप हमें देखने को गला स्टॉक अगर देखे गाप अपन हुआ था बट यहां पर स्टॉक 3.95 रूपीस के राउंड एक गिरावट बताता हुआ भी हमें नजराया उसके बाद स्टॉक मे अगर देखे धीरे धीरे रिकावरी हुई 3.50 पेसे की रिकावरी शेयर कर गया साथ ही रिटन अगर देखे तो स्टॉक ने एड़ एंड रिटन दिये 94.88 पे क्लोजिंग रही 70 पेसे तक की रिटन हमें आज देखने को इहां पर मिले है वहीं अगर देखे लास्ट फाइड इसमें स्टॉक कंटियूसली गिर रहा है वनमंद की बात करें स्टॉक में एक जंप आये बाद में गिरना स्टार्ट हो गया तो यहां पर अगर देखे काफी कुछ चीजे जो थी निप्टी एनरजी के ऊपर डिपेंड करती है क्योंकि निप्टी एनरजी अगर देखे अनौन होने वाले हैं इसके रेजल्स आने वाले गाई स्टॉक ची ऑप्टर के ऊपर आपको ध्याँदा से है इसके और साथ ही अगर आप ध्यान से देखोगे जो इसका वॉल्यूम है वॉल्यूम यहाँ पर कम नहीं हो रहा लोग काफी अपना इंटरस इसमें बता रहे है आज भी अगर आप देखोंगे तो 11 करोड के अराउं तक का trade value stock में हमें देखने को मल जाता है 11 करोड के अराउं तक का trade value हमें share में देखने को मिल रहा है yesterday की बात करें तो yesterday भी 9 करोड के अराउं तक का trade value तो और all high volume के साथ ही stock में अगर आप देखो बाइंग हो रही है और community sentiments के आकड़े प्लस यहाँ पर positive है 100% लोग है जो stock में यहाँ पर positive ratings दे रहे हैं साथ ही अगर हम बात कर लें तो share में जो board of directors है उनकी meeting होने वाली है जल्दी यहाँ पर meeting होगी तो board of directors की अगर बात करें तो 17 तारीक के दिन यहाँ पर एक बड़ी meeting होने वाली है यहाँ पर आप clearly देख सकते होगा इसकी 17 माई 2024 जो है इसके audited results announce होगे प्लस यहाँ पर इसके final dividend भी announce होने वाले है तो इस point के उपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देखना है बिल्कुल 17 माई 2024 तो results के पहले हाँ पर अगर देखें निफ्टी एनर्जी पॉजिटिव हो राइब बट निफ्टी एनर्जी में भी कुछ points है जो आगे में discuss आपको करके बताने वाला हो अब बात कर लेते हैं SJVN की भी क्योंकि SJVN में कच्छी न्यूज आ रही है SJVN Limited की बात करें तो इसमें भी morning में एक डंप देखने को मिला था चार रुपे असी बेसे इशर जो है गिर गया उसके बाद स्टॉक में अच्छी रिकावरी रही पाच रुपे पेतालिस पेसे रिकावरी बता गया वही अगर देखे एड़न स्टॉक ने 125 रुपे 50 पेसे पे क्लोजिंग दी है वही अगर देखे दो रुपे के राउं तक की अच्छी बड़त बताता हुआ ने जरा रहा है बट पिछले पाच दिनों में स्टॉक कंटिन्यूस ली गिरा था यहाँ पर एक काफियत तक पॉजिटिव न्यूज आ रही है एक री नियू साइन 2.2 गीगा ओट और क्लीन एनर्जी दिल्स तो यहाँ पर अगर देखे यह जो कंपणी है री न्यू तो एक बड़ी कंपणी है नाजडाक लिस्टेट री न्यू एनर्जी ग्लोबल पी ल्सी है साइन 5 दिल्स तो सेल 2.2 गीगा ओट रनेवल एनर्जी कैपसिटी तो यहाँ पर अगर देखे यह जो कंपणी है यहाँ पर बेचने वाली है और 2. 2.2 गीगा ओट एनर्जी वाली कैपसिटी और वही कर देखे यहाँ पर जो डील है और एस जीविन के साथ भी होगी रेन्यू अलसो साइं वन गीगा ओट फर्म एस डिस्पैचबल रेनेवल एनर्जी डील वित एस जीविन तो काफी अच्छी जीच है एक टैरिफ और 4.39 उपीस पर किगावाट के हिसाब से यह बेचने वाल है तो यह काफी पॉजिटीव चीज यहाँ पर हमें नजरा दी और इसका भी अगर देखे तो काफी पॉजिटीव फैक्ट रहेंगा इस पर्टिकलर शेर के उपर और एक्जाटली हमें देखने को मिल भी रहा है कि यह स इसको फोकस रखना चाहिए तो निफ्टी एनर्जी किस तरीके से यहाँ पर वक कर रहा है किस तरीके से काम कर रहा है तो बिल्कुल आज एक अच्छी तीजी निफ्टी एनर्जी में रही एक बड़े मोमेंटम रहे बट यहाँ पर अगर देखें इस ट्रेड लाइन के जो शेर से उनमें भी बड़े फॉल यहाँ पर आ सकते है वन आर के टाइम पर एक चीज क्लियर कर देता हूं कि एक रींज यहाँ पर बन रही थी काफी टाइम से अगर देखें पहले तो ऊपर से गिरावट आना तो यह था क्योंकि यहाँ पर मल्टीपल डाइम पर जो निफ की और का मुमेंटम आ जाए तो यहाँ पर निफ्टी अनर्जी में आपको थोड़ा यहाँ पर वेट करना होगा ध्यान देना होगा फोकस करना हो क्योंकि यहाँ पर डाउन सेड की और अगर मैं आपको बता हूं तो इक गैप बेंडिंग बढ़ा हुआ है यहाँ पर आप तो इसके उपर ध्यान रखना है तो यहां तक ही जब आएगा तब तक जो एनर्जी से रिलिटेड शेर्स है जो नहीं से उनमें भी एक फॉल आएगा तो एक बाइंग उपर्चनटी आपको तब यहां पर मिलने वाली तो थोड़ा आपको वेट इसमें करना चाहिए तो और काफी कुछ चीजे जो हम डिसकस कर चुके है इंवर्टिकलर शेर्स को लेकर नेफटे एनर्जी को लेकर तो आएवप आपको यह विडियो हेल्पल और अच्छा लगा होगा विडियो अच्छा लगा हो विडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉ में investment करते हो तो इनका analysis कर लेना साथ ही telegram चले को join करो link नीचे description में है